Hello friends, gadget advisor Vishal आज आपके लिए लेके आया एक और नई वीडियो जिसमें हम बात करेंगे कि जो बच्चों को अब्रॉड जाना होता है, फॉरेन जाने के लिए एक laptop चाहिए होता है for online classes, net surfing, presentations या फिर कोई भी एडिटिंग काम के थोड़ा बहुत करना हो तो उनके लिए कौन सा best laptop रहता है जिसकी हमें warranty भी बाहर मिल जाए। तो आज हम बात करेंगे एक laptop है ऐसा जो कि बजट में भी है, इको फ्रेंडली है। ASUS ने एक laptop लॉन्च किया है, आपको मैं दिखाता हूँ जो लुक laptop दिखने में कैसा है और इसमें क्या क्या इसकी configeration हैं, जो कैसे आपके लिए बाहर में बेटर रहेगा और साथ में इसमें क्या क्या मिलता है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको laptop की लुक दिखाता हूँ। ये बहुत ही स्लीक सा laptop इन्होंने लॉन्च किया है, ग्रे कलर में ये laptop कंपनी ने लॉन्च किया है। और अगर हम बात करेंगे इसके स्टाइल की, ये बिल्कुल ही स्लीक laptop है, लाइट वेट है, 1.6 केजी इसका वेट होता है। अभी इसकी configeration की बात करें तो इसमें इंटेल का I3 processor है, टेंथ जनरेशन में है। रैम इसमें फोर जी बी है, expandable up to sixteen G B है। इसमें दोस्तों तीन चार वेरिएंट आते हैं। वैसे ये मॉडल जो है ये four G B RAM one terabyte hard drive के साथ है। इसमें चाहे तो आप एस एस डी स्लॉट होता है, आप एस एस डी एक्सटेंड कर सकते हैं। एस एस डी का होता है कि जैसे आजकल हम लोगों को चाहिए होती है स्पीड, तो स्पीड कई लोग laptop लैग करने लग जाते हैं, तो स्पीड बढ़ाने के लिए एक आजकल S S D add on हो जाती है, जिससे आपका सॉफ्टवेयर काफ़ी फास्ट हो जाता है और आपके laptop की बूस्ट स्पीड बहुत अच्छी हो जाती है। और इसमें स्क्रीन की बात करें, ये 15.6 inch anti glare narrow bezel display है। आजकल आपने पहले देखा होगा यहाँ पे मोटी बेजल आती थी, अभी ये नैरो बेजल में न्यू laptop लॉन्च हुआ है। कैमरा क्वालिटी इसमें अच्छी है, एच डी कैमरा होता है, नमपैड साथ में आ जाता है, वर्ड एक्सेल के लिए, एक्सेल में काम करने के लिए इसकी काफ़ी ज़्यादा जरूरत रहती है। और जैसे इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, पासवर्ड प्रोटेक्शन के लिए ये फिंगरप्रिंट स्कैनर है। और अगर हम इसमें साइड पोर्ट्स की बात करें दोस्तों, तो ये इसमें चार्जिंग जैक है, ये इसमें टाइप सी है। टाइप सी ये चार्जिंग के लिए नहीं है, ये डाटा ट्रांसफर के लिए है, ये हीट एडजस्ट के लिए है, और ये H D M I port है, और ये आपका एक यू एस बी पोर्ट आ जाता है इधर। और दूसरी साइड हम बात करें दोस्तों, दो यू एस बी पोर्ट्स इधर दिए हुए हैं। आप मान लीजिए थ्री यूएसबी पोर्ट्स हैं जिन पे आप अपनी यूएसबी पोर्ट्स के साथ कोई भी यूएसबी डिवाइस इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपका ऑडियो जैक है और ये आपका लॉक होता है, किंगस्टन लॉक बोलते हैं इसको। इससे आप laptop अपना लॉक करके टेबल के साथ रख सकते हैं। और अगर हम इसमें सॉफ्टवेयर की बात करें, इसमें विंडोज़ बाय डिफॉल्ट आती है दोस्तों, ऑफिस में नहीं आता। हाँ, इसमें अगर आपका बजट जैसे ये मॉडल है thirty four to thirty five की रेंज में मार्केट में मिल जाता है। इससे थोड़ा सा अपग्रेड मॉडल लेते हो, एवरीथिंग सेम पाँच सौ बारह G B S S D में भी आ रहा है, वो थर्टी एट फोर्टी के अराउंड है। और एक इलेवन जनरेशन आ रहा है eight G B two fifty six, उसमें एम एस ऑफिस भी साथ में बाय डिफॉल्ट आ जाता है। वो मॉडल फोर्टी थाउजेंड के अराउंड दोस्तों मिल जाता है। देखने में ये बहुत ही स्टाइलिश सा मॉडल है। अगर हम इसकी warranty की बात करें, इसकी one year on site warranty है और इंटरनेशनल warranty कवर्ड है। ASUS के मैक्सिमम मॉडल्स की warranty इंटरनेशनल मिलती है। और अगर आप बात करेंगे H P Dell another brand की, आपको एच पी डेल में और इन दोनों ब्रांड्स में अगर हम ASUS के साथ कंपेयर करें तो थर्टी फाइव थाउज़ेंड की रेंज में आपको किसी भी ब्रांड में इंटरनेशनल वारंटी ऐसे नहीं मिलेगी। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि मेरी तरफ से कि अगर आप लोगों का नेट सर्फिंग है, बजट में laptop लेना चाहते हैं और डेली यूज़ के लिए laptop लेना चाहते हैं और या फिर टीचिंग लाइन के लिए laptop लेना चाहते हैं, एडवोकेट लाइन के लिए, मेडिकल लाइन के लिए, तो पैंतीस हज़ार की रेंज में ये सबसे best laptop आएगा। आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं यही मोटिवेशन होऊंगा कि आप इसको लाइक और शेयर बढ़ाओ यार, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, ताकि हम लोग आपके सामने अच्छी से अच्छी और नई वीडियोस लेके आएँ। और कमेंट में जरूर बताएं कि आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या हम दिखाएं।